स्किन को हेल्दी रखने के लिए एक स्किन केयर routine का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन उस स्किन केयर में अगर लेयरिंग सही तरीके से नहीं है तो जो भी इंग्रेडिएंट्स आप यूज़ कर रहे हैं, उनका इफेक्ट भी नहीं होगा। आइए आज जानते हैं स्किन केयर routine में लेयरिंग के इंपॉर्टेंस के बारे में और किस तरीके से आपको लेयरिंग करनी चाहिए इसके बारे में डिटेल में। हाय, Infinity Aesthetics Clinic से मैं DrNarendra Nikumbh, एक बोर्ड सर्टिफाइड डर्मेटोलॉजिस्ट और HairTransplant सर्जन हूँ। तो बिना किसी टाइम को गवाए आइए वीडियो शुरू करते हैं। स्किन केयर routine में एक रूल ऑफ थंब होता है, ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। जो सबसे थिन प्रोडक्ट है वो सबसे पहले लगेगा और जो सबसे थिक प्रोडक्ट है वो सबसे एंड में लगेगा। हालांकि कुछ माइनर केसेस में ये रूल ऑफ थंब अप्लाई नहीं होता है, जैसे कई मेडिकल कंडीशंस में, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स ये रूल ऑफ थंब काम ज़रूर करेगा। तो सबसे पहली स्टेप जो आपकी स्किन केयर routine में होनी चाहिए वो ऑब्वियसली क्लेंजिंग है। लेकिन क्लेंजिंग में अगर आप डबल क्लेंजिंग करते हैं तो सबसे पहले क्लेंजिंग आपको ऑयल बेस्ड क्लेंजर से करनी है और उसके बाद में वाटर बेस्ड क्लेंजर से। उसके बाद वाली जो स्टेप है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और कई सारे लोगों का कंफ्यूजन इसमें हो जाता है। तो अगर स्किन केयर में देखें तो टोनर सबसे पतला प्रोडक्ट होता है। हालांकि मेरे toners के बारे में जो ख्याल है वो काफ़ी अलग है, लेकिन अगर आप toners यूज़ कर रहे हैं तो वो सेकेंड लेयर होना चाहिए। इसके बाद में आता है थर्ड लेयर। थर्ड लेयर में आपके जो सीरम कैटेगरी के प्रोडक्ट्स हैं वो आ सकते हैं। अब वो विटामिन सी हो सकता है, हाइलुरोनिक एसिड हो सकता है, ग्लाइकोलिक एसिड हो सकता है या फिर किसी भी अलग तरीके का सीरम हो सकता है। इसके बाद में जो लेयर होती है वो है creams और जेल्स की। ये जो लेयर्स हैं ये स्पॉट ट्रीटमेंट के लिए यूज़ की जाती हैं, यानी अगर आपके फेस पे किसी भी तरीके का पिगमेंटेशन है या फिर आपके फेस पे एक्ने के स्पॉट्स हैं तो आप इस लेयर को लगा सकते हैं। इसके बाद वाली जो लेयर है वो है creams एंड लोशंस की लेयर। तो ये जो लेयर है ये कई बार मॉइस्चराइज़र की लेयर हो सकती है। तो जैसे ही आपके स्पॉट ट्रीटमेंट वाले creams और जेल्स एब्जॉर्ब हो जाते हैं, आप ये मॉइस्चराइज़र वाली लेयर अपने फेस पे लगा सकते हैं अपने स्किन टाइप के अनुसार। वैसे अगर आपको अपना स्किन टाइप पता नहीं है तो मैंने ऑलरेडी इस पे वीडियो बनाया है, आप उसे जाके ज़रूर चेक कर सकते हैं। इसके अलावा सबसे लास्ट वाली जो स्टेप होती है वो सनस्क्रीन वाली होती है। अब सनस्क्रीन कई सारे फॉर्मुलेशंस में आती है, जैसे aqua gel, creams, lotions and कई सारे और भी तरीके की। लेकिन सनस्क्रीन एक प्रोटेक्टिव लेयर होने की वजह से वो हमेशा सबसे आखिरी में लगनी चाहिए। जाते जाते कुछ बोनस टिप्स के बारे में बात करते हैं, जैसे कि अगर आप मेकअप कर रहे हैं तो सनस्क्रीन को आप बेस लेयर की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। यानी पार्लर वाला अगर कोई नए प्रोडक्ट्स आपके स्किन पे ट्राई कर रहे हैं तो उनके रिएक्शन के चांसेस मिनिमल हो जाते हैं। वैसे ही एक और चीज़ मैं आपको वापस याद दिलाना चाहता हूँ, जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया कि कुछ माइनर कंडीशंस में ये जो सारी स्टेप्स हैं थोड़ी बहुत ऑल्टर हो सकती है। तो आपको अगर स्किन routine आपके बोर्ड सर्टिफाइड डर्मेटोलॉजिस्ट ने दिया है आपकी स्किन टाइप या फिर स्किन कंडीशन को मद्देनज़र रखते हुए, तो फिर आपको उस तरीके का ही स्किन routine और लेयरिंग फॉलो करनी है।
आई होप इस वीडियो से आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिली है। ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।